इसको हमें समझना है कि मस्तिस्क मंडल किसे कहते हैं और यह क्या मस्तिस्क मंडल शहीर के लिए बारतालाव का इस्तरोथ होता है और इंद्रियों द्वारादर्द का बोद कराता है खुशी की गती को नियंतित करता है यह टेलीफोन के जाल के समान होता है जो मद्ध में होने के बावजूत एक शक्ति शाली दिमाग से हमारे शहीर के पितिक बावाग से जोड़ा होता है मस्तिस्क मंडल तंतूों की गठिरियों से और और ऑर्कनस माशपेशयों और मेरूरज्जू से बना होता है जो की टेलीफोन तारो की तरह कारे करते हैं जो शरीर को मस्तिस्क मंदल से जोड़े रखते हैं नसे तचा से आँखों से कानों से और मुझ से जानकारी ले जाते हैं और दिमाग को बताती है कि शहीर के बाहर क्या चल रहा है जब हम कुछ खाते हैं या पीते हैं ये हमारी हिदय की धड़कन को ब्लेट सुगर को क्या करती है नियंतत करती है औ हमारा मस्तिष्क मंडल मस्तिष्क मेरु रज्जू और नशों से बना होता है। नसें कितनी प्रकार की होती हैं तो इसमें हमें बताया गया है कि नसें तीन प्रकार की होती है। यह मस्तिष्क मंडल का चित्र है, डाइगराम है। प्रतेक का अपना कार्य होता है। मस्तिष्क करोडों और करोडों नशों के तारों को समावेशित करता है। नसें मस्तिष्क को प्रात्र के चंता के तंतुओं से जोड़े रगती है। और मेरु रज्जु को सैंस्री नर्वज ग्यानिंद्रियों से संभन्द नसों के नाम से भी हम इसको पोकारते हैं। ये नसे मस्तिस्क या मेरु रज्जू के लिए हमारे मेल और्गनस से संदेश लाती हैं, सैंस और्गनस मस्तिस्क या मेरु रज्जू को बताते हैं कि उन्होंने क्या मैसूस किया और क्या देखा। नसे जो मास्पेशियों और ग्रंतियों के नाम से भी जानी जाती हैं वे मास्पेशियां और ग्रंतियों के लिए मस्तिस्क या मेरू रज्जों से ओर्डर ले जाती है और किये गए कारे के बारे में उन्हें जानकारी देती है नशें जो मस्तिस्क से सेंस और्गनस के लिए शंदिश ले जाती है और सेंस और्गनस से मस्तिस्क को शंदिश ले जाती है मिस्सित नशें कहते हैं अब पढ़ना है मस्तिस्टी के बारे में तुम अपने घर का रास्ता और अपनी कक्छा का पाठ कैसे याद रखते हो तुम उस फिल्म की कहानी कैसे याद रखते हो जो तुमने एक महीने पहले देखी थी वैच्छर जब तुम पैदा होते हो मस्ति芝 के विचारों को भावनाओं को या अनुभव को किया करता है ग्रन पढ़ता है मस्तिष्क के शरीर को नियंत्रन कैंदर होता है जहां फैसले लिये जाते हैं और आग्या दी जाती है यह एक नाजुक आर्गन होता है जिसकी खोपड़ी द्वारा रक्षा की जाती है खोपड़ी और मस्तिश्क के बीच का इस्थान एक साफ द्रब से भरा होता है मस्तिश्क एक सुपर कंप्यूटर होता है जो कम से कम सो विलियन इसनायू कोशिकाओं का लगवक सो ट्रिलियन इस्थानों से जोड़े रखता है मस्तिश्क को हमें तीन भागों में बाटा है मस्तिस्क का सबसे बड़ा भाग सेरी ब्रहम होता है यह मस्तिस्क का सोचने वाला भाग होता है यह गड़ित को हल करने में, समस्याओं को हल करने में, रहस्यों को खोजने में, कम्पूटर को याद करने में, तालिक और दुरगटना को याद करने में सायता करता है यह वैभाग होता है जो हमें कारण वताता है या किसी अन्य जानवर की अपिक्छा मानव में अत्यदिक विक्सित होता है मस्तित के पीछे सेरी ब्रम के नीचे सेरी बैलम होता है या सेरी ब्रम से अधिक छोटा होता है या संतिलन को नियंतित करने में चार और घुमने में साइटा करता है यदि यहीं चोटिल हो जाता है तो कोई भी सीधा खड़ा होने में और तारीक से काल करने में समर्थ नहीं होता है मैडूला मेरूरज्जू शिकर पर होती है जो उन चीज़ों को सौधा करती है जो तुमारी जानकारी के बिनावी जारी रहता है जैसे सास लेना, बोजन पचाना और तुमारे हिदाय का धड़कना मैडूला रात और दिन कार्ड करता है अब आता है मेरूरज्जू के बारे में पढ़ना है मेरूरज्जू एक मोटी रस्टी होती है जो नसों का उतक कहला दिये मस्तिस्क और शरीर के बचुहे भाग के बच्छी जानकारियों परिवर्थित करती है कभी कभी यह उन कार्डियों को भी नियंतित करती है जो मस्तिस्क से जोड़े नहीं होते है ऐसे कार्ड मेरूरज्जू एक प्रतिवर्थि करियाओं के नाम से भी जाने जाते है अब आता है प्रतिवर्थि करियाओं हमें कुछ प्रतिवर्ति के रियाओं से जागरुक होते हैं जैसे अचालक पलकों का तेजी से समापन होना फिसल्य के पश्चा संतुरन बना रखने के लिए इसको छुआ जाता है इसलिए आतों में भोजल संचलन दिल की धलकन में पर्दिवर्तन और शचर ऐसी प्रति के रियाएं होती हैं जिनकी हमें जानकारी नहीं होती है नीचे प्रतिवर्ति के रियाओं के हमें कुछ उधारन दिये हैं देखोए अब आता है नसे के बारे में संपूर सरीर में तीन प्रकार की नसे दोड़ती है मौटर नसे ये नसे माशपेशियों ग्रंतियों के लिए संदेश लाती है जिनके परिणाम सरूप माशपेशिया गती करती है अब मौटर नसे दोप्रकार की होती है हमारी शहीर के भावों के लिए संदेश लाती है मस्तस्क और विरुरज्यों के लिए ओडर लाती है ज्यानेंदियों से संबंदित नसे में जैसे कि हम इस देखने में सुनने में ये सबी चीजों में क्या होता हैं। में दुने में सहायता कौतीर कर अब आता है, जुड़ी WOR właściwie नस ये रशे, ग्ञान से संब्बंदित कोषिकाओ, और tena कोशिकाओ के भी संकित बे जने में सहायक होती है। ग्यान से संबस्ण अवयब चारों और सान्सकारी, जनकारी देखर हमारी साहिता करते हैं आखे, हम आखों की बारे में समझेंगे इस सन्साल को देखने के लिए हमारी आखे छोटे कैमरों के समान होती है हमारे कोपड़ी में दो चित्री एक लग होते हैं जो आपको नियंतित करते हैं आपका चित्र है यह बोई पलग बरोनी आईरिस और पुतली आपके सामने कोर्णिया होता है यह आपका एक जवरी भाग होता है जो आपको संकर्दित रखता है यह इश्पष्ट और लेतों में इसे देख नहीं सकते हैं आपके लेंस इसकीन पर तश्वीर को शकंदित करते हैं जो रेटिना कहलाती है और देश्टी कोशिकाओं द्वारत शंदित देते हैं पुतली के अंदर काला धब्बा आख में रोशनी को प्रविश कराता है पुतली के पीछे जो लें कान का है चित्रे अब आता है कान कान हमें सुनने और संतुलत बनाने की संबेदना देते हैं कान को तीन भावों में बाटा गया है भायरी मत्य और आंत्रिक कान अब आता है नाक हम सभी नाक की सहाथा से सास लेते हैं और सुनते हैं ठीक है जब हम किसी चीज को सुनते हैं तो उस्पथास के कुछ कीटानों को नाक गरण करती है नाक की भीता छोटी ग्यान से संबंदित कोशिकाओं की सताय होती है ये नाक का चित्र दिया है आपको डा नाइग्राम यहाँ पर और यह तो चाक डाइग्राम है तो हमें अब इस प्रिकार से आप आगे बढ़ते हैं जीब के बारे में पढ़ेंगे जीब लगबग दसजा स्वाद काली काई उपस्तित होती है, स्वाद काली काई भुजन के स्वाद का पता लगाने में हमारी साहिता करती है, तो अच्छा हमारा पूर्ण शरीर से घिरा होता है, तो अच्छा शरीर की रक्षा कवच होती है, और यह अधे कर्मी ठंड पानी की टानू और हानी कारण किर्णों के प्रवाफ से हमारी शाहिता करती है सभी ग्यान से संबंदित कोशिकाओं बहुत चरूरी होती है और हमारे शहीर का मात पून भाग होती है हमें अपनी ग्यान से संबंदित कोशिकाओं की देखवाल करने चाहिए हमें उन्हें साफ सुत्रीज रखना चाहिए ताकि में कीटाणों और बीमारियों से स्वतंत्रों हमें दिन में दो-तीन बार अपनी आखों को ठंडे पानी से दोला चाहिए ताकि वो सक्च और ताजा रहे हमें अध्यदिक टेलिविजन देखकर या कम रोश्णी में पढ़कर अपनी आखों को बिगारना नहीं चाहिए हमें कभी अपने कान पेंसल से बारों को कीपिन मार्चिस की तिल्ली से साफ नहीं करने चाहिए नेक्स प्रियाइट में हम फिर मिलेंगे कि एक्स तूड़ी तूड़ी नहीं पाइब कीपिन पाइब